हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी YouTube चैनेल एक्जाम तक में तो दोस्तों आज हम पढ़ रहे हैं अनुपाद तता समान अनुपाद तो दोस्तों आज मैं आपको बता दूँ कि अनुपाद और समान अनुपाद कर जो टॉपिक आज आपका होने वाला है बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है, इसमें हम आपके basic concept के लिए करवाएंगे, इसे concept जो आप लोग क्या करते हैं, इसको छोड़ दिया करते हैं, ताकि हमें ये आते हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताओं कि question आपकी इनी से, इनी concept से ही गलत होते हैं, और ये इसी topic के लिए नहीं, सभी topic के लिए ये chapter important है, तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं, देखिए, पहली बात मैं आपको बता दूँ कि अनुपात तता समान अनुपात, अनुपात की बात करेंगे, तो दोस्तों अनुपात जो है, समान will you, ठीके, समान राशियों के बीच में निकाला जाता है, ठीके, समान राशियों के बीच में निकाला जाता है, देखिएगा, जैसे इस साइन को क्या कहेंगे, हम अनुपात कहेंगे, ठीके दोस्तों, इस साइन को हम कहते हैं, अनुपात, और अनुपात जो निकाला जाता है, अनुपात एक तुल्ला की जाती है, दोस्तो तो देखिए जैसे A और B A और B जो देखिए ये क्या होंगी या तो दोनों क्या होंगे रुपे होंगे ठीके या फिर दोनों क्या होंगी लंबाई होंगी ठीके या फिर क्या होंगे चोडाई होंगी ठीके तो आप समझ गए होंगे कि भया ये दोनों क्या है समानी उनिटिन में तो तुलना होती है जो चीजें समान होंगी उनी में तो तुलना होगी अब देखिए अब समान अनुपात क्या होता है समान अनुपात को आप समझे समान अनुपात उसे कहेंगे देखिए सम धन अनुपात मतलब अनुपात क्या होंगे जहां पर अनुपा मानुपाथ, ठीके, इस साइन को क्या कहेंगे आप समानुपाथ, ठीके, अब यह अनुपाथ और यह अनुपाथ क्या आपस में बराबर हैं, इसलिए अपन कहेंगे इसे समानुपाथ, इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ठीके, या इसको इस प्रकार से भी लिख सकते ह ठीक है तो चलते हैं अब अपन कोश्चन की और पहले अपन कोश्चन समझेंगे और क्योंकि अपनको यह सब चीजें समझ में आई गई हैं तो इससे रिलेटेड एक कोश्चन कर लेते हैं ताकि आपके कोश्चन ही तो आना है तो इन कोश्चन पढ़ लेते हैं तो दोस्तों पहला question आप लोगों के सामने यह रहा हो तो दोस्तों आपको क्या करना है पहले इसको 7 बटे आप 21 लिख लीजिए बराबर 3 बटे X लिख लीजिए इससे 7 से इसको काट दीजिए तो 7 एकम 7 और 7 तरी 1 इसका गुणा कर दीजिए इस 3 में तो X का इस 3 में गुणा इस 1 में गुणा हो जाएगा और 3 का 3 में गुणा हो जाएगा तो दोस्तों आंसर क्या जाएगा? No X की value क्या आगई? No आगई अब देखिए आपको क्या करना है? इसको अपन direct भी कर सकते थे बिल्कुल direct भी कर सकते थे कैसे करेंगे इसको direct? तो देखिए यहाँ पे बटे में होते ही है तो इसके इसको direct कार दीजिए तीन ठीके? और तीन का इस तीन में गुणा कर दीजिए लेजिए पेन चलाने की भी जरूवत थी पड़ी आगया ना आपका answer तो देखिए इसी प्रकार से करेंगे भया पेपर में आपको ठीके? एक्जाम ओल में कम से कम आपको पेपर का यूज करना है कम से कम आपको पेपर का यूज करना है तब ही आपको एक पेज मिलता है वहाँ पे ठीके? चलिए दोस्तों आगे एक और question है आप लोगों के लिए मिलाया हूँ बहुत दूर से तो दोस्तों ये question देखिए ये वाला जो question है ये वाले जो question है दोस्तों तो इस question में एक chain rules अनुपाद में chain rules लगता है कैसे लगता है भाया एक bridge बनता है इसका इससे relation होना चाहिए यहाँ पे A, अनुपाद, B ठीक है? और अगे क्या होनता है? कि जैसे देखिए इसको तो ये इसमें भी आता है और इसमें भी दोनों में क्या होता है? common होता है अब देखिए यहाँ पर ये जो B आ रहा है कहाँ पर आ रहा है? कहाँ पर आ रहा है इसका? और अपन को निकालना ये है स्वारी मैं आपको बता दूँ कि ये निकालना अपन को तो यहाँ पर ये B क्या आ रहा है? अर्थाद नो अनुपाद आठ ठीक है हो गया कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब देखें सवाल को solve केसे करेंगे तो मैं आपको वो बता दूँ कि जैसे B, C A की value कित्ती है तीन अनुपाद चार और B, C की value कित्ती है नो अनुपाद आठ अब दोस्तों देखिए यहाँ पे चार को आगे भी लिख लीजिए इसी क्रम में और नो को भी इस नो के आगे लिख लीजिए अब इसमें आपस में गुणा कर लीजिए तो यह हो जाएगा नो थियस सत्ताइस नो चो को छतीस और आठ चो को बतीस दोस्तों यह पाइनल आंसर हो जाएगा क्योंकि यह सिंप्लेस्ट फॉर्म में है और इसको और जादा solve नहीं किया जा सकता किसी भी संक्या से यह cut नहीं रहा है ठीके अगर cut रहा होता तो हम किसी भी संक्या से इसमें क्या देते भाग दे देते और इसका answer भही निकाल देते ठीके दोस्तों चलते हैं next question की और मैं आपको इससे related basic basic rules में आपको सब बता दूँगा कि भही कैसे इसको solve करना है और जो आपकी संभीदा परिक्षा के लिए जी हाँ दोस्तों संभीदा परिक्षा के लिए बहुत जादा आपके लिए important सावित होने बाले ही ये fact तो देखिए one upon x अनुपात one upon y one upon j अब यहाँ पे मैं आपको बहुत अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ समझिएगा ध्यान से समझिएगा आप बिलकुल ठीक है और वीडियो को लाइक करते हुए चलें देखें अब यहाँ पे देखिए पिछले वाले question में क्या पढ़ाता कि और यहाँ पे आपको निकालना क्या है a की value निकालना है x y z की value निकालना है अब देखिए इसको solve कैसी किया जासकता है दोस्तों option में यह भी होगा लेकिन आपको यह नहीं है इसका right answer नहीं है यह ठीक है आपको क्या करना है इसको उपर पहुचा दीजिए आप x y z को आप उपर ले जाएए जब इसको उपर ले जाएंगे तो यह क्या जाएंगे एक के बटे में जाएंगे ठीक है उल्टा कर दिया अपनने इनको उपर ले गए तो यह सारी जो value क्या जाएंगी इसके नीचे जाएंगी समझेएगा आप ध्यान से यह value को उपर ले गए यह value नीचे आ गई ठीक है अब देखिए इसमें आपको छुपाने वाला ठीक है एक बहुत अच्छा method बतारों में आपको समझेएगा बहुत ही अच्छा method है देखिए दो को छुपाया इन दोनों का into करके इस पर लिख दीजी दोनों का कित्ता हो जाएगा 15 पांच और तीन का into हो गया इन दोनों का into का हो गया कित्ता 15 उपर लिख दीजीए अब देखिए अब क्या करेंगे तीन को छुपाया दिख क्या रहा है दो और पांच तीन को छुपाया कित्ता दिख रहा है पांच दूनी 10 वेरी गुड ठीक है अब क्या करेंगे देखिए 5 को छुपाया कित्ता दिख रहा 3 और 2 3 और 2 का गुणा करके कित्ता लिख देंगे दोस्तो 6 ये value कट रही है क्या अगर किसी भी संक्या से कट रही होगी तो हम उसको काटेंगे अन्यता देखिए अन्यता वही हमारा क्या होगा final answer हो हो जाएगा तो दोस्तों किसी भी संक्या से नहीं कट रही है तो ये हमारा क्या हो जाएगा final answer तो चलते हैं next question की ओर दोस्तों मैं आपको अगला question बहुत ही प्यारा है ठीक है बहुत easy ओर देखें A upon 3 अनुपाद B upon 4 अनुपाद C upon 5 बराबर ठीक है बराबर में है बराबर में है तो देखें आपको निकालना क्या है इसमें A अनुपाद B अनुपाद C अनुपाद का value निकालना है अब मैं आपको एक बात और बता दू इस question को करवाने के पीछे मेरा उद्देश अगर बटे में कोई संख्या लिखी हो और आप से पूछा क्या हो अनुपाद पूछा हो तो वही उसकी आंसर होगा दोस्तों A अनुपाद A का आंसर A अनुपाद B अनुपाद इधर पर कितना हो जाएगा 3 अनुपाद 4 अनुपाद 5 यह इसका आंसर दोस्तों एक सेकेंड भी नहीं लगा इस question को solve करने में मैं आपको बता दूँ देखिए यह 3 किसी भी संख्या में A के बटे में कितना लिखा हुए 3 यह इसका आंसर होगा B के बटे में के लिखा हुए 4 तो यह इसका आंसर होगा C के बटे में के लिखा हुए 5 तो यह इसका आंसर ठीके आपको value निकालने के लिए देखिए इसका मैं आपको basic भी बता देता हूँ सर आपने ये तो कर लिया आप इसको ये तो बता दीजिए भीया तो मैं बता देता हूँ के से निकलेगा तो के माना ठीक है आपने के मान लिया अब देखें एक ही वेल्यू कित्ती निकलेगी 3K ठीक है आगई बात समझ में अब उसके बाद B की value कित्ती निकलेगी 4K और C की value कित्ती निकलेगी 5K अब देखें इनको अनुपात में set कर दीजिए तो 3K अनुपात 4K अनुपात 5K के सारे के cancel क्योंकि अपन किस form में देते हैं simplest form में answer देते हैं कि नहीं देते अनुपात में आपको कौन से form में answer देना है simplest form में तो ठीक है आगई बास समझ में चलते हैं next question की ओर जो की बहुत ही easy question है ठीक है easy question है तो x y बराबर दो अनुपात एक x y plus y square तो दोस्तों यह बाले देखिए अब यहां पे जैसे 2 क्या दिया हुआ है आपको मैंने starting में क्या बताया था दोस्तों थोड़ा सा याद करिए थोड़ा सा याद अगर नहीं आ रहा हो तो वीडियो को पीछे ले जाकर फिर से ज़रा देखिए जब बिलकुल starting में बताया था कि मैंने यह बताया था जो इसकी value रहेगी वही इसकी value रहेगी x बराबर यहां पे क्या निकले आया 2 निकले आया और y बराबर कितना निकले आया एक अब यहां पे आपको direct value पुट करना है पुट कर दीजिए भहिया 2 एक कम 2 ठीक है प्लस 1 क्योंकि इसमें square करोगे तो 1 ही होगा अब यहां पे 2 का वर्ग और 1 का वर्ग यहां पर कितना हो जाएगा 3 और बटे 3 से 3 cancel answer आजाएगा 1 ठीक है यह आपका answer आ चुका है देखिए आपको फिर से समझा देता हूं में यहां पर X अनुपात Y लिखा हुआ है बराबर 2 अनुपात 1 है और आप से पूछा क्या गया इसकी आपको निकालना है ठीक है इसकी value निकालना है तो इसकी value आप कैसे निकालने है X, Y की value जैसे X की value क्या होगी जो इसके सामने लिखी है बोई होगी और y की value क्या होगी जैसे 1 होगी अब आपको इनकी जगे इनकी value put कर दीजिए इनकी जगे इनकी value put कर दीजिए x into मतलब 2 into 1 और 1 का square और 2 का square माइनस 1 का square अब इसमें से इसको गटा जोड़ देंगे तो यह कित्ता हो जाएगा 3 और 4 में से एक जाएगा तो 3 3 एकम 3 एक बार कर जाएगा तो आंसर कित्ता जाएगा एक जाएगा तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स लिख दीजिए थेंक्यू वेरी मच